कराने जा रहे हैं विज्ञान के कुछ बहुत अच्छे अच्छे बहुविकल्पी प्रश्न, ठीक है बच्चों? बहुविकल्पी प्रश्न कराएँगे। तो आपको सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है? क्वेश्चन चलो स्टार्ट करते हैं बच्चों। सबसे पहला क्वेश्चन है कि क्षारकीय अम्ल का पीएच है। क्षारकीय अम्ल का पीएच है, क्या है बच्चों? जल्दी बताओ। अब आपको हम स्केल द्वारा समझाते हैं, देखो। क्षारकीय अम्ल का पीएच है। आपको दिख रहा है बच्चों? स्केल दिख रहा है? नहीं दिख रहा है ना? अभी रुको। यहाँ पर देखो। आपको पता होना चाहिए बच्चों, ये वन से लेकर सिक्स तक कैसा होता है बच्चों? अम्लीय होता है। देखो, मैं आपको समझाता हूँ। एक मिनट रुको बच्चों। आपके लिए ही है। जैसे कि हमने माना वन से लेकर सिक्स तक हमारा होता है अम्लीय बच्चों। बहुत अच्छे से समझना है आपको, बहुत अच्छे से बच्चों, आपके लिए ये होता है सात उदासीन। ये सात से ऊपर जो आठ से लेकर पंद्रह तक होता है बच्चों, ये होता है क्षारीय। तो बच्चों ये पूछ रहा है क्षारीय विलयन का पीएच है, तो बच्चों आप बता सकते हो सात से अधिक, यानी कि हमारा राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? आंसर नंबर थर्ड। तो देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड पर चलते हैं बच्चों। उससे पहले अगर आप चैनल को नहीं सब्सक्राइब कर पाया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। कोई विलयन का लाल, बच्चों बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कोई विलयन लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है, इसका पीएच मान संभव है क्या है, क्या होगा? तो बच्चों आपको पता होना चाहिए, कोई विलयन लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है तो उसका लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है, इसका पीएच मान संभव है, क्या होगा बच्चों बताओ। तो बच्चा कौन सा सही ऑप्शन होगा? ऑप्शन नंबर डी। ये सात से अधिक देखो इसमें क्या कह रहा है, कोई लिटमस पेपर ला, कोई लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है, इसका पीएच मान संभव होगा बच्चों। ये सात से ऊपर जो होगा वही हो जाएगा, यानी कि इसमें सात से ऊपर टेन है तो इसका आंसर टेन हो जाएगा। कोई विलयन, ठीक है, अगर लाल लिटमस पेपर को नीला करता है तो बच्चों आप ये ध्यान रखना ये क्षारीय है, ठीक है। लेकिन अगर नीला लिटमस पेपर लाल नीला लिटमस पेपर लाल कर देता है तो वो अम्लीय हो जाएगा, तो यानी कि सिक्स या सिक्स से नीचे ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन जब लाल बोले तो सेवन से ऊपर, यानी कि क्षारीय है ना, तो क्षारीय आपको उसी हिसाब से करना है।
क्वेश्चन नंबर थर्ड पर चलते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, एक बिलियन का पीएच मान। बच्चों, एक बिलियन का पीएच मान पाँच है, यदि बिलियन है। एक बिलियन का पीएच मान पाँच है बच्चों, अगर आप नहीं समझे हो तो फिर से हम देखो, ये टू थ्री फोर फाइव, यानी कि ये अम्ली में आ रहा है, किसमें? अम्ली में। तो ये हमारा ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट सही, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ़ चलते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर फोर बहुत अच्छा। Ten to the power minus six M S C L billion का पीएच मान होगा बच्चों, हमेशा याद रखना पीएच मान, ठीक है। आपको यहाँ पर फिर से समझाएँगे हम, आपको फिर से समझाएँगे थोड़ा। देखो पीएच मान निगेटिव नहीं होता है, ठीक है, कभी भी इतना ध्यान रखना। यहाँ पर ये सिक्स है, ये सिक्स निगेटिव हट जाएगा, यानी कि हमारा ये आंसर सही है, सिक्स ओनली, ठीक है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर फाइव पर। अगला क्वेश्चन है, एक हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की शक्ति ten to the minus two N है, इस बिलियन का पीएच मान है बच्चों। मैंने आपको बताया है, मैंने आपको बताया था कि पीएच मान कभी नेगेटिव नहीं होता है, नेगेटिव नहीं होता, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा टू, ठीक है। अगला क्वेश्चन है बच्चों, अब ये थोड़ा हमने लिए हैं केमिस्ट्री से, यानी रासायनिक विज्ञान से। निम्नलिखित में से कौन सी धातु अम्ल में, निम्न में से कौन सी धातु अम्ल में से हाइड्रोजो, हाइड्रोजन विस्थापित करती है? तो बच्चों वो कौन सी है? एमजी, यानी कि मैग्नीशियम। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है बच्चों, अगला क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट, ये इंपॉर्टेंट है बच्चों, जितने ये बहुविकल्पी प्रश्न हैं वो सारे इंपॉर्टेंट हैं। अगला क्वेश्चन है, फपोलेदार कॉपर है बच्चों, फपोलेदार कॉपर है, कॉपर जिसमें दो परसेंट अशुद्धियाँ होती हैं वही हमारा फपोलेदार कॉपर कहलाता है, ठीक है। हमारे नाइन एट क्वेश्चन हो चुके हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है बच्चों, क्वेश्चन नंबर नाइन है, एसीटोन का आई यू पी एस सी नाम क्या है बच्चों? I U P S C नाम क्या है? तो वो है बच्चों प्रोपेन, प्रोपेनॉल, ठीक है, प्रोपेनॉल। अगला क्वेश्चन है question number ten, question number ten है, सी टू एस सिक्स का I I U P S C नाम क्या है बच्चों? जल्दी बताओ इसका आंसर। इसका आंसर होगा, वो कौन सा होगा बच्चों? एथेनॉल, ठीक है। और अगला है, एक बायो से भी हमने क्वेश्चन लिया है आपके लिए, रुधिर का नहीं, रुधिर के कितने अंग समूह होते हैं? तो बच्चों वो कितने होते हैं जल्दी बताओ। फोर, ठीक है। हमारे ये इलेवन क्वेश्चन हमने कराए वो most most इंपोर्टेंट है बच्चों। बायो से ये हमने लिया, ये मानो आप पेपर से ये क्वेश्चन हमने उठाया, ठीक है। ये आपको याद करना है, ये हमने उठाया है तो यानी कि आप समझ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो बच्चों चलते हैं, अगली वीडियो में मिलेंगे।